नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, आपको पता होगा कि एक बार फिर से कांग्रेस की राजस्थान में बहुत ही बुरी तरह से दोस्तों हार मिली है और आपको बता दें कि इस हार को देखते हुए अशोक गहलोत ने एक बड़ा बयान दिया है, जिसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। पंचायत चुनाव में हार के लिए अशोक गहलोत ने विपक्ष के दुष्प्रचार को जिम्मेदार ठहराया है। राजस्थान के सीएम ने कहा है कि नतीजे कांग्रेस के लिए अच्छे नहीं रहे, हमें बेहतर करना चाहिए था। गहलोत ने कहा है कि हमारी सरकार कोरोना से निपटने में जुटी थी, हम संकट की इस घड़ी में लोगों की जान और उनकी आजीविका बचाने में लगे थे। इसी चक्कर में बीजेपी ने वोटरों को गुमराह करके वोट ले लिए। अशोक गहलोत ने कहा कि हम लोगों तक सरकार के काम को पहुंचाने में नाकाम रहे, जबकि विपक्ष के लोग गांव-गांव तक जा करके लोगों को झूठे वादे करते रहे। पंचायत चुनाव में बीजेपी से पिछड़ने के बाद पहली बार गहलोत ने इस मुद्दे पर मन की बात की है। इसके साथ ही पंचायत चुनाव में हार के बाद से ही अशोक गहलोत निशाने पर हैं। बीजेपी ने इसे किसान कानून के समर्थन की जीत बताया। पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने ट्वीट करके राजस्थान के पार्टी नेताओं और कार्यकर्ताओं को बधाई दी। गहलोत अपनी पार्टी कांग्रेस में भी अपनों के निशाने पर है। किसी बड़े नेता ने खुल करके तो कुछ नहीं कहा, लेकिन अंदर ही अंदर सचिन पायलट खेमे के लोग इसे गहलोत की व्यक्तिगत हार बता रहे हैं। मतलब साफ है कि कांग्रेस को एक बार फिर से राजस्थान में बहुत बुरी हार का सामना करना पड़ा है और इसी वजह से गहलोत बेशक से चाहे कुछ भी कह रहे हों, लेकिन इसका मतलब साफ है कि लोगों को कांग्रेस का काम पसंद नहीं आया है और ऐसे में कांग्रेस के लिए अब गहन विचार करने की जरूरत है। अगर ठीक इसी तरह से चलता रहा तो कांग्रेस की पूरी तरह से लुटिया डूबने वाली है और साथ ही अशोक गहलोत की तरह ही कहीं और राज्य की गवर्नमेंट भी इसी तरह के बयान देने पर मजबूर ना हो जाए, ये बात कांग्रेस को ध्यान रखना होगा और आने वाले दिनों में कुछ अच्छा करके दिखाना होगा, जिससे कि जनता उनके काम को देख करके उनको वोट डाले। तो यही था वीडियो में, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना।